Hello friends, welcome to my channel Madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Holi special super tasty mutton curry बनाने का एकदम नया, अलग और आसान तरीका शेयर कर रही हूँ। आपको बहुत पसंद आएगा। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये साढ़े सात सौ ग्राम Mutton लिया है और इसको अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। तो यहाँ पर देखिएगा, Mutton को हमने एक बड़े से बाउल में ट्रांसफर कर लिया है। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। इसे डालने से मटन ग्रेवी में बहुत ही अच्छा कलर आएगा। एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। और यहाँ पर ये देखिएगा, हमने दो मीडियम साइज की प्याज को इस तरीके से बारीक बारीक काट लिया है, इनको भी डाल देंगे। और साथ में एक चम्मच क्रश करा हुआ अदरक और लहसुन डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन आज मैं यहाँ पर ये क्रश कर कर डाल रही हूँ। और अब इसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट और फ्लेवर देने के लिए हम इसमें डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। और अब सभी मसालों को हम अच्छे से Mutton के साथ मिक्स करेंगे। ये देखिएगा, इस तरीके से हम हाथ से इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो Mutton के ऊपर सभी मसालों का बहुत ही अच्छे से कोट हो जाना चाहिए जब तक हम Mutton को अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पर देखिएगा, Mutton भी अब हमारा अच्छे से मसालों के साथ कोट हो गया है। ये देखिएगा, चारों तरफ Mutton पे बहुत ही अच्छी तरीके से मसाले लग गए हैं। तो चलिए अब हम इसको रख देंगे आधा घंटे के लिए ढककर। और जब तक ये मैरिनेट हो रहा है हम करते हैं आगे की तैयारी। तो गैस पर हमने एक कुकर रख लिया है और उसमें हम डालेंगे आधा कप तेल। तो मैं यहाँ पर सरसों के तेल का यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो अपनी मनपसंद का और भी कोई ऑयल ले सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में बनी मटन ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो यहाँ पर देखिएगा, तेल भी हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। तो इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो मैंने यहाँ पर देखिएगा एक चम्मच जीरा लिया है, दस से बारह काली मिर्च ली है, एक बड़ी इलायची ली है, चार लौंग ली है, एक जावित्री का पीस लिया है, तीन हरी इलायची ली है और एक दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा लिया है। इन सभी मसालों को हम तेल में डाल देंगे। इन्हें डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा हमारी Mutton curry में और मसालों को अच्छे से चटकने देंगे। तो तेल के अच्छे से गर्म होने के बाद हमने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया है ताकि मसालों का जो फ्लेवर है तेल के अंदर अच्छे से आए। तो यहाँ पर देखिएगा, हमारे मसाले भी अच्छे से चटक गए हैं। तो इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे दो से तीन तेज पत्ता और अब हम इसमें एक बड़े साइज की प्याज को कद्दूकस करके डाल देंगे और इसको भी अच्छे से भूनेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा, प्याज को हमें अच्छी तरीके से भूनना है जब तक कि प्याज पर एक गोल्डन कलर ना आ जाए, जब तक हम प्याज को भूनेंगे। तो देखिएगा, बीच बीच में चलाते हुए हमें प्याज को भूनना है और गैस की फ्लेम हमने मीडियम टू लो रखी है। और अब देखिएगा, प्याज का कलर गोल्डन होना शुरू हो गया है। तो इस टाइम पर हम इसमें दस से बारह साबुत लहसुन की कलियां डालेंगे और साथ में दो हरी मिर्च डालेंगे बीच से चीरा लगाकर। हरी मिर्च डालने से Mutton curry में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब देखिएगा, इनको भी हम दो मिनट के लिए प्याज के साथ भूनेंगे। और अब देखिएगा, सभी चीजें बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गई हैं। हमारी प्याज पर भी बहुत ही अच्छा सा एक गोल्डन कलर आ गया है और हमने जो इसमें लहसुन और हरी मिर्च डाले थे वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे मैरिनेट करा हुआ Mutton. तो सारे Mutton को हम kukar में डाल देंगे।
और यहाँ पर देखिएगा हमने सारे Mutton को kukar में डाल दिया है और अब इस तरीके से पहले हम Mutton को लगभग पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए भूनेंगे। इस तरीके से जब हम Mutton को भूनकर बनाते हैं तो इससे क्या होता है, जो हमने इसमें प्याज डाली है वो भी अच्छी तरीके से भुन जाएगी और हमारा जो Mutton है वो भी बहुत अच्छी तरीके से भुन जाएगा और Mutton curry बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। और अब देखिएगा Mutton को भूनते हुए लगभग पाँच मिनट हो गए हैं। इसमें जो प्याज है वो भी बहुत अच्छी तरीके से भुन गई है और Mutton भी हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गया है। तो इस टाइम पर हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और kukar को ढक देंगे और Mutton को कम से कम हम पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पर भूनेंगे। और बीच बीच में हम इसका ढक्कन हटाकर Mutton को चेक करते रहेंगे। और यहाँ पर देखिएगा हमने पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाया है और Mutton ने देखिएगा काफ़ी पानी रिलीज़ कर दिया है। इसमें जो प्याज है उसने भी पानी रिलीज़ किया है। तो एक बार और इसको अच्छे से हम चला देंगे और फिर से kukar को ढक देंगे और इसको लगभग पाँच से सात मिनट के लिए और भूनेंगे। और अब Mutton को भूनते हुए देखिएगा लगभग दस मिनट हो गए हैं। तो इस टाइम पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच भरकर कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालेंगे। हल्दी और मिर्च हमने पहले भी डाले थे तो अभी हम इसलिए कम डाल रहे हैं। आधा छोटा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च डालेंगे। मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और दो चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हम इसमें नमक डालेंगे। नमक हमने पहले भी डाला है तो आप अपने हिसाब से डालिएगा। और अब सभी मसालों को हम अच्छे से चलाते हुए दो मिनट के लिए भूनेंगे Mutton के साथ। यहाँ पर देखिएगा मसाले भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन रहे हैं और जो Mutton का कलर है बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो फ्रेंड्स, इस होली पर आप इस तरीके से Mutton curry ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और आप जिनको भी ये बनाकर खिलाएँगे ना, आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने इसको किस तरीके से बनाया है। और अब देखिएगा मसालों को भुनते हुए भी दो मिनट हो गए हैं और मसाले हमारे बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। मसालों ने पूरे ऑयल को रिलीज़ कर दिया है। इसका मतलब है कि हमारे मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो यहाँ पर देखिएगा हमने ये एक बड़े टमाटर का पेस्ट बना लिया है, इसको भी डाल देंगे। और अब टमाटर के पेस्ट को भी Mutton के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटर के पेस्ट को भी हमें बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है जब तक कि टमाटर का कच्चापन जो है अच्छे से नहीं निकल जाए, हम Mutton को भूनेंगे। तो इस तरीके से भूनने से क्या होता है कि टमाटर तो हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से पक ही जाएगा, लेकिन हमने जो Mutton और मसाले हैं वो भी हमारे बहुत ही अच्छी तरीके से भुन जाएँगे, क्योंकि जितनी अच्छी तरीके से हमारे मसाले भुनेंगे ना, उतनी ही टेस्टी हमारी Mutton curry बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर देखिए टमाटर को भुनते हुए भी लगभग पाँच मिनट हो गए हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से हमारे सभी मसाले और टमाटर भुन गए हैं और Mutton भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गया है और ये हल्का हल्का सॉफ्ट भी होना शुरू हो गया है। और अभी से ही Mutton में बहुत ही अच्छी सी एक खुशबू आने लग गई है। सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होने वाली है हमारी Mutton curry. और Mutton curry को और भी ज़्यादा सुपर टेस्टी बनाने के लिए इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच घिसा हुआ जायफल। जायफल डालने से हमारी Mutton curry का जो टेस्ट है ना, वो एकदम नेक्स्ट लेवल का आएगा। तो चलिए इसको भी एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे Mutton के साथ।
तो चलिए अब हम इसमें डालेंगे पानी और जो पानी हमको डालना है वो यहाँ पर गुनगुना पानी डालना है और मैं इसमें लगभग एक गिलास पानी डाल रही हूँ। पहले हम इसको अच्छे से मिक्स कर कर देखेंगे, अगर हमको कम लगेगा तो हम इसमें थोड़ा पानी और डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिएगा मुझे अभी इसमें थोड़ा पानी कम लग रहा है तो इसलिए मैं इसमें अभी आधा कप पानी और डाल रही हूँ क्योंकि Mutton को पकने में थोड़ा टाइम लगता है। और अब देखिएगा हमारी ग्रेवी में एक उबाल भी आ गया है तो अब इसमें बहुत ही अच्छा सा एक टेस्ट लाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर मीट मसाला। मीट मसाला आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। तो चलिए इसको भी हम एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे Mutton के साथ। फ्रेंड्स, जब आप इस तरीके से Mutton curry बनाएँगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है और इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ, नान के साथ, किसी भी चीज़ के साथ इंजॉय कर सकते हैं। सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। हम मसाले भी अब अच्छे से मिक्स हो गए हैं तो इस टाइम पर हम kukar का ढक्कन लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम kukar में तीन सीटी लगाएँगे और उसके बाद हम 10 मिनट तक इसको लो फ्लेम पर पकने देंगे और जब kukar का प्रेशर खुद से रिलीज़ हो जाएगा तब हम kukar के ढक्कन को हटाएँगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमने kukar में तीन सीटी लगा दी है और उसके बाद देखिएगा इसके प्रेशर भी खुद से रिलीज़ हो गया है। तो यहाँ पर देखिएगा हमने इसका ढक्कन हटा दिया है और वाह कितनी बढ़िया हमारी Mutton curry बनकर तैयार हुई है, बनी है ना एकदम सुपर टेस्टी, बहुत ही अच्छा इसमें कलर आया है और बहुत ही अच्छी इसमें इस टाइम पर खुशबू आ रही है, एकदम परफेक्ट इसका टेक्सचर बनकर तैयार हुआ है। और जो Mutton है वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से गल गया है, बहुत ही अच्छी तरीके से पक गया है। ये देखिएगा कितना बढ़िया हमारा Mutton बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब आपको चेक कराते हैं कि हमारा Mutton गला है या नहीं गला है। और ये देखिएगा एकदम बहुत ही सॉफ्ट हमारा Mutton बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही आसानी के साथ ये अलग हो रहा है। ये देखिएगा एक एक रेशा इसका अलग हो रहा है, इसका मतलब है कि हमारा जो Mutton है बहुत ही अच्छी तरीके से पककर तैयार हुआ है। तो चलिए ऊपर से डाल देंगे हम इसमें फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया और एक बार इसको अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स कर देंगे ताकि जो धनिया का फ्लेवर है वो ग्रेवी में अच्छे से आ जाए। और उसके बाद हम इसको ढककर दो मिनट के लिए रखेंगे और दो मिनट के बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो चलिए अब इसको ढक देंगे दो मिनट के बाद और उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई होली स्पेशल Mutton curry थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो चैनल पर पहली बार आए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलिएगा जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thank you.